Hello student, welcome to BrainChild IAS ACADEMY. आपको पता है कि सत्तरवीं BPSC का एग्ज़ामिनेशन होने वाला है, PT एग्ज़ामिनेशन। पहले ये डेट सत्रह नवंबर को निर्धारित था, परंतु कुछ कारणों से इसे तेरह और चौदह दिसंबर को कंडक्ट कराने की घोषणा की गई है, यानी संभावित तिथि के रूप में इसे बताया गया है। तो हमारे पास अभी टू एंड टू मंथ के आसपास का समय है और ऐसे में आपने जो भी पढ़ा है उसको आप अच्छे से रिवाइज कर लें। आ, मुझे आ, कई सारे स्टूडेंट का कॉल आया और मुझसे ये पूछा गया कि सर Indian Economy के लिए आ, क्या पढ़ना चाहिए, कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। चूँकि मैं Indian Economy का क्लास लेता हूं तो आ, ये सवाल लाजमी था स्टूडेंट से कि सर शॉर्ट मतलब आ, समय बहुत ही कम है और इस आ, आ, कम समय में Indian Economy के कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक आप बता दें जिससे हम आ, उस पर कमांड कर सकें। क्योंकि सिक्सटी एट एंड सिक्सटी नाइन में देखा गया है कि Indian Economy के कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछने आ, पूछना स्टार्ट किया है BPSC ने। और पहले जो हम फैक्चुअल क्वेश्चंस जो है ना पढ़ कर जाते थे उसे अब काम नहीं होने वाला है। कुछ इम्पोर्टेंट आपको कंसेप्ट भी पढ़ने होंगे। तो मैं कुछ शॉर्ट में कुछ टॉपिक्स आपको बताता हूँ, डिस्कस करता हूँ। इन टॉपिक्स पे अगर आप कमांड करते हैं, टॉपिक वाइज जितने मैंने टॉपिक बताया है उतने ही टॉपिक आपको पढ़ के जाना है, है ना। इन्हीं टॉपिक्स में से क्वेश्चन ज़्यादातर क्वेश्चन आने के चांसेस बनेंगे। तो यहाँ पे अगर देखें तो फर्स्ट जो चैप्टर है हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन वाला चैप्टर है, उसमें आपको सेक्टर्स ऑफ इकॉनमी थोड़ा सा देखना है। डिफरेंट जो सेक्टर्स हैं, primary, secondary, tertiary, quaternary and quinary sectors जो हैं उनके बारे में थोड़ा सा आइडिया लेना है। उसके बाद माइक्रो एंड मैक्रो इकॉनमी में क्या डिफरेंस है उसके एग्जाम्पल के साथ इसको थोड़ा सा अच्छे से कंसेप्चुअली इसको पढ़ें, है ना, इसके कंसेप्ट पे पकड़ बनाने का कोशिश करें। इसके बाद है types of economy. Types of economy में जैसे कि capitalistic economy, socialistic economy, mixed economy, ये सब जो कंसेप्ट है यहाँ पे आप इसको ओपन इकॉनमी, क्लोज इकॉनमी, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे इसको कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें जीडीपी का कॉन्सेप्ट, जीएनपी का कॉन्सेप्ट, एनडीपी का कॉन्सेप्ट, एनएनपी का कॉन्सेप्ट, साथ ही साथ जीवीए का कॉन्सेप्ट, क्या रिलेशन है इन सभी में, और इसके अलावा nominal GDP and real GDP, है ना। तो यहाँ पे इन सारे कंसेप्ट को देखना है। फैक्टर कॉस्ट पे कैसे निकालते हैं जीडीपी, जो मार्केट प्राइस है उस पर जीडीपी कैसे निकालते हैं, ये बस इतना कर लेना है इस चैप्टर से, तो ये आपका चैप्टर कवर हो जाएगा। नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं और यहाँ से जो क्वेश्चन आता है वो काफ़ी कंसेप्चुअल आ सकता है। आपको कंसेप्ट पकड़ना है, है ना, कंसेप्ट पे फोकस करना है। जैसे कि इन्फ्लेशन होता क्या है, कितने तरह का होता है, cost push demand pull inflation क्या है, है ना, और स्टैगफ्लेशन क्या है, डिफ्लेशन क्या है, रिफ्लेशन क्या है, डिसइन्फ्लेशन क्या है, इन्फ्लेशन को निकालने के तरीका क्या है, सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, ये खासकर ये दोनों आपको अच्छे से कवर करके जाना है, है ना। इसके अलावा जो on the basis of rate of inflation, inflation को कितने आ, उसमें डिवाइड करते हैं, हाइपर इन्फ्लेशन का कंडीशन क्या है, ये सारी चीज़ों को इन्फ्लेशन डिमांड एंड सप्लाई से कैसे रिलेटेड है, मनी सप्लाई से कैसे रिलेटेड है, इन सब कंसेप्ट को यहाँ पे कवर करके आप आगे जा सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है मनी एंड बैंकिंग। इसमें मनी कितने तरह के होते हैं, है ना, जैसे plastic money, legal tender, legal tender money, है ना, कमोडिटी मनी, ये सब मनी के टाइप्स जो है वो आप अच्छे से पढ़ लें, हॉट मनी। इसके बाद मनी सप्लाई है। मनी सप्लाई में M zero, M one, M two, M three, M three को ब्रॉड मनी कहा जाता है और एम जीरो को नैरो मनी कहा जाता है, एम फोर। तो ये चार टाइप का बस थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं आपको देखना है, थोड़ा थोड़ा आप यहाँ पे इसको कवर कर सकते हैं। फिर टाइप्स ऑफ बैंक कितने तरह के होते हैं, schedule bank, non schedule bank, schedule bank में भी commercial bank, cooperative banks, RRB, regional rural bank, private banks, government banks, foreign banks, है ना। तो टाइप्स ऑफ बैंक यहाँ कर लें। इसके बाद आरबीआई का जो रोल है उसको आप देखें, है ना, आरबीआई एज ए बैंक के रूप में कैसे काम करता है। आ, उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें मॉनेटरी पॉलिसी में आपको मनी का फ्लो कैसे कंट्रोल किया जाता है, कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं, repo rate, reverse repo rate, ये सब कुछ टॉपिक जो मैं बता रहा हूँ वो कवर करते जाना है। Repo rate, reverse repo rate, open market operation, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा इस इन सबों में आपको। इसके बाद नेक्स्ट जो है फिस्कल पॉलिसी के अंतर्गत बजट देख लेना है कि बजट का जो कॉन्सेप्ट है, कितने तरह के अकाउंट होते हैं, जैसे कैपिटल अकाउंट होता है और दूसरा होता है रेवेन्यू अकाउंट, उसमें भी इनकम और रिसीट्स एंड जो एक्सपेंडिचर है उसका अलग अलग है। तो क्या कॉन्सेप्ट है, क्या डिफरेंस है कैपिटल अकाउंट और रेवेन्यू अकाउंट में। उसके बाद डेफिसिट है, जैसे fiscal deficit, budget deficit, primary deficit, है ना, रेवेन्यू डेफिसिट थी, तो ये डेफिसिट आप कर लें। उसके बाद टैक्स है, टैक्स में जीएसटी अच्छे से आप कर लें, जीएसटी के से क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट है एफआरबीएम, एफआरबीएम को शॉर्ट में पढ़ लें, है ना, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। मनी एंड कैपिटल मार्केट्स में कॉल मनी, ट्रेजरी बिल क्या होता है, है ना, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ क्या होते हैं, इक्विटी एंड डेप्ट इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं, जैसे इक्विटी में आपका शेयर हो गया, है ना, डिबेंचर हो गया, फिर डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में बॉन्ड हो गया। तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं, बेसिक बेसिक चीज़ें आप यहाँ से कर लें।
नेक्स्ट है एक्सटर्नल सेक्टर। एक्सटर्नल सेक्टर्स में बैलेंस ऑफ पेमेंट देखना है, जिसमें कैपिटल अकाउंट है, करंट अकाउंट है। करंट अकाउंट में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, कैपिटल अकाउंट में क्या क्या चीज़ें आती हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट के बारे में F D I F I I में क्या डिफरेंस है, बेसिक चीज़ें है ना, F D I F I I में क्या डिफरेंस है, एक्सचेंज रेट, यहाँ पे nominal exchange rate, real exchange rate, P P P exchange rate, तो ये सब आपको यहाँ पे कवर करना है। इसके बाद प्लानिंग इंडिया में फाइव ईयर प्लान देख लेना है, जो ट्वेल्व बारह जो फाइव ईयर प्लान है उसको देख लें। नीति आयोग के बारे में थोड़ा पढ़ लें, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में थोड़ा पढ़ लें, अनएम्प्लॉयमेंट कितने तरह के होते हैं इंडिया में, कौन कौन से अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। तो यहाँ इतने सारे टॉपिक अगर आप कर लेते हैं तो मोर और लेस आप जो है वो मैक्सिमम क्वेश्चन कवर करने की स्थिति में रहेंगे। Thank you. Source की मैं अगर बात करूं तो आप नितिन सिंघानिया की किताब पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा जो टॉपिक मैं बोल रहा हूँ सिर्फ उसी टॉपिक को पढ़ना है, है ना, नितिन सिंघानिया की बुक से या फिर कहीं से भी नेट के, नेट से, बुक तो बहुत अच्छा है नितिन सिंघानिया। तो सिर्फ जो मैंने टॉपिक बोला है सिर्फ उतना ही करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं है। जो लोग कर चुके हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जिन्होंने नहीं किया है अभी तक वो आ, इन टॉपिक से ये, आ, ये economics को, Indian economics को कवर कर सकते हैं। और मेरी गारंटी है कि जो क्वेश्चन आएंगे इसी इन्हीं टॉपिक में से होंगे, ठीक है। Thank you, best of luck.